दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब ठीक हो। अगर आप शॉर्ट ड्रेस पहनने के शौकीन हैं तो घुटने का कालापन इसकी बाधा नहीं बनना चाहिए। घुटने हमारी स्किन के ऐसे हिस्सों में से एक है जहाँ पर सबसे ज़्यादा कालापन नज़र आता है। असल में घुटने आसानी से मुड़ सकते हैं, इसके लिए इस हिस्से पर त्वचा ज़्यादा लचीली और अतिरिक्त होती है। जब यही त्वचा इकट्ठी हो जाती है तो उसमें थोड़ी डार्कनेस दिखा, दिखाई देती है। टांगों की तुलना में घुटनों का रंग थोड़ा गहरा होना बहुत सामान्य बात है, पर अगर इनमें ज़्यादा कालापन है तो आपको कुछ घरेलू नुस्खे करने चाहिए। ऑलिव ऑयल की मदद से बनाया गया स्क्रब घुटने के कालेपन को दूर कर सकता है। इसके लिए दो चम्मच ऑलिव ऑयल को लेकर उसमें दो चम्मच चीनी मिलाएं। अब इसे घुटने पर लगाकर सर्कुलर मोशन में स्क्रब करें। इसके बाद करीबन पाँच मिनट के लिए इसे यूं ही छोड़ दें। अंत में पानी से इसे साफ करें। नींबू का रस एक प्राकृतिक ब्लीचिंग एजेंट का काम करता है, इसीलिए घुटनों का कालापन दूर करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके इस्तेमाल के लिए नींबू का रस निकालकर उसे घुटनों पर लगाएं और करीबन एक घंटे के लिए यूं ही छोड़ दें। अंत में पानी से इसे वॉश करें। आप इस उपाय को प्रतिदिन कर सकते हैं। एक टेबलस्पून बेकिंग सोडा में एक टेबलस्पून दूध मिलाएं। अब इसे घुटनों पर लगाकर हल्के हाथों से सर्कुलर मोशन में करीबन दो से तीन मिनट के लिए स्क्रब करें। अंत में साफ पानी से इसे साफ करें। आप एक दिन छोड़कर इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। बेकिंग सोडा आपके डेड स्किन को निकालने के लिए अच्छे तरीके से काम करता है, जिसके कारण स्किन का कालापन कम होने लगता है। एक चम्मच नारियल का तेल लेकर उसमें एक चम्मच अखरोट का पाउडर मिलाकर पेस्ट बनाएं। अब इस पेस्ट से दो तीन मिनट के लिए अपने घुटनों पर स्क्रब करें। अंत में पानी के मदद से इसे साफ करें। साफ करने के बाद आप नारियल तेल को घुटने पर लगा सकते हैं। नारियल तेल स्किन को हाइड्रेट करता है और स्किन का कालापन कम हो जाता है। एलोवेरा जेल भी घुटने के कालेपन को बेहद अच्छी तरीके से दूर कर देता है। इसके इस्तेमाल से आपको अपने घुटनों को गोरा बनाने के लिए मदद हो सकती है। एलोवेरा की ताज़ा पत्तियों को तोड़कर उसका जेल निकालें। अब इस जेल को घुटने पर लगाकर 15-20 मिनट के लिए छोड़ दें। इसके बाद में गुनगुने पानी से अपने घुटनों को साफ करें। इससे आपके घुटने गोरे दिखने लगेंगे। दोस्तों, आशा करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो। आपका सुझाव आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना। धन्यवाद।